हेलो एवरीवन, SSC JE के exam में बचे हैं सिर्फ दो महीने। अक्टूबर में इसका exam हो जाएगा, तो अब exam तो नज़दीक आ गया है, लेकिन अब ऐसा क्या करें हम कि SSC JE के अंदर full out of full marks ले सके। तो मैं आप लोगों को जीएस वाला जो पोर्शन है उसमें दिला सकती हूँ full out of full marks. तो देखो इसके लिए क्या क्या चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो exam पैटर्न पता होना चाहिए, दूसरी चीज़ आपको पता होना चाहिए कि exam में पूछा क्या जाएगा, कौन कौन से टॉपिक्स आने वाले हैं, और फिर तीसरी चीज़ पता होनी चाहिए स्ट्रैटेजी क्या है कि वो चीज़ें कहाँ से हम कवर करें। अगर ये तीनों चीज़ें आप लोगों को अच्छे से क्लियर है तो आप ले सकते हैं full out of full marks. तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले exam पैटर्न क्या रहेगा, इसमें पेपर वन और पेपर टू होने वाला। तो पहले हम पेपर वन का डिस्कस कर लें। तो इसके अंदर एक तो जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा आपसे 50 मार्क्स का रहेगा, उसके बाद रीजनिंग पूछा जाएगा 50 मार्क्स का, और फिर जनरल इंजीनियरिंग होगा 100 मार्क्स का। यानी कि जो टोटल आपका पेपर होने वाला है ये 200 मार्क्स का पेपर होगा, जिसके लिए आपको टाइम दिया जाएगा दो घंटे का, और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी जो कि वन फोर्थ रहेगी, यानी 0.25। अब नेगेटिव मार्किंग है तो एक्यूरेसी पे फोकस करना है। आप कोशिश करके चलिएगा कि वही क्वेश्चंस के आंसर करके आओ जहां पर आपको आंसर पता है, ठीक है। चलो अब exam पैटर्न के बाद बात करते हैं सिलेबस के बारे में। तो ये जो सिलेबस है वो आपका अभी रिलीज जो किया गया है, जो हर साल जहां से पूछा जाता है वही वाला है, जो हर साल नोटिफिकेशन के साथ सिलेबस आता है आपका, तो वही वाला सिलेबस है। यहाँ पे कुछ नया मैंने अपनी तरफ से नहीं ऐड किया। आप देखोगे इसके अंदर पॉलिटी ऐड नहीं है, because इस बार पॉलिटी से ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आने वाले हैं आपके, और मोस्ट प्रोबेबली तो पॉलिटी से क्वेश्चंस आएंगे ही नहीं, तो आपको पॉलिटी नहीं करके जानी है। सिर्फ आपको करना है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और साइंस। अब देखो स्ट्रेटजी, ये तो बात हो गई, आगे भी है आपकी स्टैटिक जीके और करंट अफेयर, लेकिन पहले हम बात करेंगे इन चीज़ों को हम कैसे कवर करें। तो देखो सबसे अच्छी जो स्ट्रैटेजी होती है बच्चों की, जो टॉपर्स की होती है, वो मैं आपको बता दूं। आपको पहले वो टॉपिक्स कवर करने हैं जिनका वेटेज ज़्यादा है। जैसे कि साइंस की बात करती हूँ, साइंस से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कम से कम आठ से दस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इसमें से आप देखोगे तो ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो आपको जियोग्राफी से मिलेंगे, यानी कि सबसे पहले साइंस से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, उसके बाद जियोग्राफी से, उसके बाद हिस्ट्री और उसके बाद इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस आते हैं। इन सारी चीज़ों को पढ़ने के लिए एक ही बुक मैं आप लोगों को प्रेफर करती हूँ हमेशा, और वो है ल्यूसेंट, सभी का रामबाण। एक ल्यूसेंट ले लीजिएगा और एक प्रीवियस ईयर पढ़ लीजिएगा।
ये तो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो बुक से पढ़ना चाहते हैं। अब वो स्टूडेंट्स जो ये कहते हैं कि मैम बुक से नहीं पढ़ना है, हमें आप पढ़ा दीजिए, तो उनके लिए है। फिर वैसे प्लान जो है बी मेरे पास है, तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन एक बार हम और सिलेबस करंट अफेयर्स का भी डिस्कस कर लेते हैं और स्टैटिक जीके भी आपका पूछा जाने वाला है। तो करंट की बात करेंगे तो फिक्स है कि यही चीज़ें आएंगी, आपको पूरा नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो मैक्सिमम आपके क्वेश्चंस रहेंगे वो इन टॉपिक्स में से रहेंगे, यानी कि स्पोर्ट्स से पूछे जाएंगे, बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चंस आएंगे, person in news, important schemes, portfolio, एक आपका बच जाता है यहाँ पे अवार्ड्स एंड ऑनर्स का टॉपिक, ठीक है। इसके अलावा एक आपका है इम्पोर्टेंट इवेंट्स, इम्पॉर्टेंट इवेंट्स जैसे कि जी ट्वेंटी हो गया, जी सेवन हो गया, जितनी भी ब्रिक्स के समिट हो गई, आसियान के समिट हो गई, जितनी भी समिट्स होती हैं, है ना, तो वो सारे भी आपसे पूछे जाएंगे। तो ये ये टॉपिक्स करंट अफेयर्स के। अब ये कहाँ से करना है, लास्ट सिक्स मंथ का करंट अफेयर ही पूछा जाएगा, वही पढ़ना है बस आपको। इसके लिए मैंने एक मैराथन क्लास ली थी सिर्फ तीन घंटे की, एक तो वो लेनी है, साथ में उसका पीडीएफ भी आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। तो जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगा, मैं इस वीडियो के नीचे आप लोगों को पीडीएफ डलवा दूंगी और सिक्स मंथ करंट अफेयर का जो वीडियो का लिंक है वो भी मिल जाएगा। ये कवर हो गया, ठीक है। अब बचा है आपका स्टैटिक जीके। देखो जो स्टैटिक जीके होता है इसमें कैसे क्वेश्चंस आते हैं, इसमें पूछ लिया जाएगा आपसे पासेस पूछ लिए जाते हैं, कौन कौन से पासेस हैं, है ना, कौन से दर्रे हैं, यानी कि कहाँ से कनेक्ट करते हैं। नेशनल पार्क से क्वेश्चन आ गया, टाइगर रिजर्व से क्वेश्चंस पूछ लिया, इसमें आपके फोक डांस आ गए जैसे कि, या फिर इसमें आपके फेस्टिवल से क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, रिवर्स से क्वेश्चंस आ जाते हैं, कौन सी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है या कौन सी नदी कहाँ से निकलती है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो स्टैटिक जीके में होती है। स्टैटिक जीके में मैं आप लोगों को 5000 क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा रही हूँ। ये सेशन डेली 11 बजे होता है, जो कि बिल्कुल फ्री होता है इसी यूट्यूब चैनल पे। इसकी गारंटी मैं ले रही हूँ कि इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। उन बच्चों से पूछ लेना जो डेली क्लास लेते हैं, सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो सेशन में से आ जाएंगे आपके। तो इसका सॉल्यूशन हो गया 11 बजे वाला सेशन, सिर्फ ये देखना है। और आपका करंट अफेयर का सिक्स मंथ की क्लास हो चुकी है, पीडीएफ आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से देख लेना है। अब बचा है आपका ये वाला सिलेबस, ठीक है।
अब वो बच्चे जो ये कहते हैं कि मैम इतना सारा सिलेबस हम खुद से नहीं पढ़ सकते हैं, तो भाई फिर आप लोगों के लिए SSC JE के लिए स्पेशल हम लोगों ने बैच लॉन्च किया है। तो वो स्टूडेंट्स जो बुक से पूरा तैयारी नहीं कर सकते और उनको चाहिए कि अच्छे से सारी चीज़ें प्रिपेयर कराई जाए एकदम बेहतरीन तरीके से, तो आप लोगों को क्या करना है, अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन पे आना है। तो उसके लिए गूगल क्रोम आपको ओपन करना है और उसके बाद अड्डा 24/7 टाइप कीजिएगा। जैसे ही आप टाइप करते हैं तो एक सबसे ऊपर वेबसाइट ओपन होती है, उसी पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा ऑल कोर्सेज लिखा हुआ, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। तो आप देखोगे जितने भी एग्जाम्स हैं वो आ गए, खुल गए। सबसे ऊपर है AE JE सेक्शन, इस पे क्लिक करना है। AE JE क्लिक करने के बाद पहले अपनी ब्रांच सेलेक्ट करनी है कि कौन सी ब्रांच से हो, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, जो भी ब्रांच से हो, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे SSC JE कहाँ मिलेगा, ये यहाँ पे है, इस पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही तो आपके सामने ये बैचेस ओपन होके आ जाते हैं। शंखनाद एसएससी जो अभी लॉन्च किया गया है और आपके बजट में है। 2 अगस्त से इसमें क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, तो ये लाइव बैच रहेगा, पूरी टीम रहेगी, इसमें सारे subjects technical and non technical सब कुछ कवर करवाया जाएगा आपको, ठीक है। तो ये मात्र दो हज़ार तीन सौ चौहत्तर रुपये का है, इसमें भी डिस्काउंट मिलेगा। कैसे, जैसे ही क्लिक करते हो तो आप देखोगे यहाँ पर व्यू ऑफर्स लिखा हुआ है, इस पे बस क्लिक कर दीजिएगा। एक कोड मांगा जाएगा, उसमें डालना है वाई सेवन सेवन फोर। जैसे ही आप वाई सेवन सेवन फोर डाल के अप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे जो अमाउंट है वो सिर्फ कितना रह गया, दो हज़ार एक सौ चौरासी, ठीक है। कूपन कोड देख लीजिएगा अप्लाई हो चुका है कि नहीं हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि होता नहीं है, तो ये हो चुका है, यहाँ पे लिखा हुआ है वाई सेवन सेवन फोर और इतना डिस्काउंट मिल जाएगा। ये कितना है, सेवेंटी एट परसेंट का डिस्काउंट मिल चुका है आपको एप्लीकेशन से। इस बैच का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, आप वहाँ से भी ले सकते हैं, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ कि, अ, ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो जो भी सिलेबस मैंने बताया है बस वही आपको करके जाना है, इसके अलावा कुछ भी आपके पेपर में नहीं आने वाला है। तो फालतू में समय बर्बाद नहीं करना, एकदम रेलिवेंट कंटेंट पढ़ना है कि नहीं पता है कि मैम इसमें भी अब क्या-क्या पढ़ें, हिस्ट्री भी तो बहुत ज़्यादा होती है, सिर्फ मॉडर्न और मिडाइवल पढ़नी है, उसमें भी आपको एंशियंट नहीं पढ़नी है, ठीक है। तो चीज़ें किस तरीके से होंगे तो ये बैच में और बेहतरीन तरीके से आपको बताई जाएंगी। अगर आप नोवाइस हैं, अगर आपने अभी शुरू किया है तो भाई आपके लिए ये बैच जो है वो परफेक्ट है। और 2 अगस्त से इसके अंदर क्लासेस आपकी स्टार्ट हो रही है, एकदम लाइव क्लासेस होंगी, टीचर से डायरेक्ट इंटरेक्ट कर सकते हो आप, सारे डाउट साथ के साथ भी क्लियर हो जाएंगे आपके, ठीक है। तो मिलते हैं फिर क्लास में मिलते हैं, ठीक है। चलिए, और इसके अलावा कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। Thank you so much guys, all the very best, have a good day, take care.